हलो फ्रेंज आम बैक अगैन विद अनादर न्यू रेसिपी आज हम लोग बनाने वाले हैं प्राउन मसाला करी अगर अप लोग को यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा अपने फैमिली और फ्रेंज के बीच में इसे शेर कीजिएगा और स तो यह ले लिया है 2 तमांतर और प्यास इन्हें में रफली चौत कर लिया और ले लिया है यह ग्लास को कॉकुन नीर जो इस इस्तमाल करोंगी तो हम लोग इस्तमाल करेंगे सरसो का तेल तो यहां पर मैंने डाल दिया है दो टेबल स्कून सरसो का तेल लिग दम खौलता हुआ गरम जब हो जाए तब आप लोग इसमें प्यास ठोड़ीजेगा तो प्यास तो हमें बस ट्रांस्परेंट कलर जब तक आ जाए तब लोग इ दिंजर गार्लिक पेस्ट और टमाटर तो यह सारे मसाले हमें तब तर भूनना है जब तक हमारा तमाटर अच्छे से गलना जाए और आप लोग दिखें चाकि यह कड़ाई में भी ना लगे तो एक तम हलके आच में से राई कीजेगा तो दाल दिया है नमक वार निसार हल् तो अभी डाल दोंगी दो टीबल स्पून जैसा पानी ताकि हमारा जो मसाला है वो कड़ाई में ना लगे और भूने भी अच्छे से तो पानी डाल के भी मैंने अच्छे से भून लिया है तो भी जाएगा इसमें हमारा प्रॉन और प्रॉन को भी इससे मसाले के साथ हमें दो तीन मिनिट के लिए अच्छे से ठूण लेना है और बस दो टीन मिनिट बात देखिए अच्छे से प्रॉन भी भून चुका है मसाला भी बून चुका है तो इसमें मैं डाल दोङ में गी एकलास कोकनट मिल्क नाड़े अलका दूद लेड़ाई और बस इससे थक के और पांच मिनिट बात देखिए हमारा प्राउन भी अच्छे से बॉयल हो चुका है एकदम पॉक चुका है और ग्रेवी भी बिल्कुल गाड़ी हो चुकी है तो उपर से हमें डाल देना है कसूरी में ठीक और ये बिल्कुल रेडी है तो आईए इसे सर्फ कर लेते हैं इस कोवल के साथ रोटी के साथ या ब्रेड के साथ किसी के साथ भी खा सकते हैं तो ये वीडियो यहीं पर एंड करती हूं अब तक के लिए बाबाई सी यू नेक्स चाइम